Welcome back to my channel और आज हम बना रहे हैं बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट जो हमने सूजी से बनाया है। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने एक कटोरे में सूजी ली है। यहाँ पर हमने एक बड़ी कटोरी में भर के सूजी ली थी और इसमें हम डालेंगे एक कटोरी दही। अगर आपका दही ज़्यादा खट्टा है तो आप उसके हिसाब से डालिए। यहाँ पे हमने ताज़ा फ्रेश दही लिया था तो हमने एक से एक कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा लिया है। मतलब आधी कटोरी से ज़्यादा लिया है, एक कटोरी से थोड़ा सा कम। और इसको हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है, थोड़ा सा हमने इसमें पानी ऐड कर दिया है ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। और अगर आपको ये बैटर थोड़ा सा सूखा लगता है तो थोड़ा सा आप इसमें पानी और डाल दीजिए, क्योंकि जब ये सूजी फूलती है तो उसे पानी की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे हमने इसमें डाल दिया है पानी और अब इसमें हम लगाएंगे थोड़ा सा बघार। इसके लिए हमने एक फ्राइंग पैन में थोड़ा सा हमने तेल डाला है, उसमें डालेंगे हम सरसों के दाने और इसे हम अच्छे से चटकने देंगे। और जब ये अच्छे से चटक जाएगी राई तो ये इसमें हम बैटर में सूजी के मिक्स कर देंगे इसे और अच्छे से चलाकर इसे हम आधे घंटे के लिए रख देंगे रेस्ट करने के लिए, ताकि जो सूजी है वो अच्छे से फूल जाए। उसके बाद फिर इसका हम नाश्ता बनाएंगे। और इसे हमने मिक्स कर दिया है, अब इसे हम रख देंगे ढक के। इसमें हमने थोड़ा सा नमक और ऐड कर दिया था। और नमक को अच्छे से मिक्स करके फिर रखेंगे हम इसे ढककर। और अब हम इसमें स्टफिंग बनाएंगे भरने के लिए। तो इसके लिए हमने थोड़ा सा ऑयल लिया है एक कढ़ाई में। और जब ये ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे जीरा। और जीरा अच्छे से भुन जाएगा तब फिर इसमें हम डालेंगे बारीक कटी हुई प्याज। और प्याज को भी हम थोड़ा सा भूनेंगे और इसमें हमने डाल दिया है बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और हरी मिर्च। अब इन सबको हम अच्छे से भून लेंगे ताकि जो थोड़ी सी शिमला मिर्ची है वो पक जाए।
और ये देखिए प्याज और शिमला मिर्ची हमारी भुन गई है। अब इसमें हम डाल देंगे बारीक कटे हुए टमाटर। आप चाहें तो इसमें गाजर और हल्की सी पालक बारीक काट कर मतलब जो भी आपके पास सीज़न की सब्ज़ियाँ हो तो वो इसमें आप ऐड कर सकते हैं। और ये बहुत हेल्दी और बहुत ही टेस्टी ब्रेकफास्ट है, इसे आप कभी भी बनाकर खा सकते हैं। और इसमें अब हमने डाल दिए हैं सूखे मसाले, जैसे रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर, गरम मसाला, चाट मसाला। और ये सारे मसाले डालने के बाद इसको हम अच्छे से भून लेंगे। और जब ये सूखे मसाले सारे हमारे अच्छे से भुन जाएँगे, तब फिर इसमें हम डाल देंगे बॉयल किए हुए आलू, जिसे हमने अच्छे से मैश कर लिया है। और उस आलू को इस मसाले में हम मिक्स कर देंगे। अगर आप चाहें तो इसमें आप अमचूर पाउडर या फिर नींबू निचोड़ सकते हैं। हमने इसमें अमचूर पाउडर डाल दिया था, इसलिए हमने इसमें नींबू नहीं डाला है। और इसमें नमक हम थोड़ा सा डालेंगे क्योंकि हमने बैटर में भी जो सूजी का बैटर बनाया था उसमें भी हमने नमक डाला था। और इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे और इसको दो से तीन मिनट तक ढककर थोड़ा सा पका लेंगे ताकि जो मसाले हैं वो आलू में अच्छे से मिक्स हो जाएँ और जो आलू है वो भी अच्छे से पक जाए मतलब भुन जाए थोड़ा सा, इससे इसका टेस्ट अच्छा आता है। इसमें हमने अब डाल दिया है नमक और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। और ये आलू का जो मसाला है वो हमारा अच्छे से रेडी हो गया है। अब हम जो हमारे जो मेन है वो काम करना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक पैन लिया है और इसमें हल्का सा ऑयल लगाया है। आप ऑयल ना भी लगाएँ तो भी चलेगा क्योंकि नॉन स्टिक पैन में तो वैसे भी नहीं चिपकता है।
और जब पैन अच्छे से गर्म हो जाएगा, तब जो हमने सूजी का बैटर बनाया था वो इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच भर के। और इसको हम अच्छे से फैला लेंगे, थोड़ा सा पतला। इसको, इस बैटर को ज़्यादा पतला नहीं करना है, नहीं तो जो हमारा ब्रेकफास्ट है वो अच्छा नहीं बनेगा। थोड़ा सा इसको गाढ़ा ही रखना है और ये फैला लिया है। और जो हमने आलू की स्टफिंग बनाई थी, उसकी हम एक टिकिया जैसी बना लेंगे, जैसे हम आलू की टिक्की बनाते हैं उस तरह की बना लेंगे और उसको इसके ऊपर हम इस तरह से रख देंगे। और इसके ऊपर जो हमने सूजी का बैटर बनाया था वो फिर से डाल देंगे और इस टिकिया को हमें अच्छे से ढक देना है। चारों तरफ से हमने इसे अच्छे से ढक दिया है आलू की टिकिया को। और जब ये एक साइड से सिक जाएगी तब फिर इसको हम धीरे से सावधानी पूर्वक पलट देंगे ताकि ये दोनों साइड से अच्छे से सिक जाए। अब इसके ऊपर भी थोड़ा सा हम ऑयल डाल देंगे ताकि जो नीचे से भी अच्छे से ये सिक जाए। इसमें ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल नहीं होता है, इसलिए ये बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट है। तो ये एक साइड से हमारी सिक गई है, अब इसको हम धीरे से पलट देंगे और इस तरह से हम दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे इसे। अगर आप चाहें तो इसे ढक दें, वैसे ये सूजी जो है वो वैसे ही पक जाती है बिना ढके, लेकिन अगर आप ढक के पकाना चाहें तो वैसे ही पका लें। और ये हमारा ब्रेकफास्ट बनकर रेडी हो गया है। इसे हमने बीच में से कट कर लिया है। तो ये आप एक बार ज़रूर बनाकर देखिए और आपको कैसा लगता है प्लीज़ कमेंट करके हमें बताइए।